गोविंदा जितनी अपनी आक्टिंग के लिए जाने जाते हैं उससे कहीं ज्यादा वो अपने डांस के लिए जाने जाते हैं गोविंदा ने अपने जमाने में लगभग हर हिरोईन के साथ काम किया है लेकिन ये बात बहुत कम लोग जानते हैं कि गोविंदा को अपनी जोडी नीलम के साथ सबसे अच्छी लगती थी गोविंदा उन्हें अपना हमसफर बनाने के लिए भी तैयार थे लेकिन ऐसा क्या हुआ जो अधूरा रह गया गोविंदा और नीलम का प्यार गोविंदा ने 1986 में अपने फिल्मी करियर की शुरुआत फिल्म इलजाम सिकी थी और इस फिल्म में गोविंदा की हिरोईन थी नीलम जोडी हिट होते ही दोनों को साथ में लगभग दरजनों फिल्मों के ओफर मिलने लगे एक साथ इतना समय बिताने की वज़े से गोविंदा और नीलम अब एक दूसरे के बेहत करीब आ चुके थे दोनों ने अभी इस रिष्टे को कुछ नाम नहीं दिया कि तभी गोविंदा के लिए शादी कर रिष्टा लेकर आप पहुँची उनकी माँ दरसल गोविंदा की मा को डारेक्टर अनिल सिंग की पतनी की बेहन सुनीता पसंद थी उन्होंने गोविंदा को ये फर्मान दे दिया कि वो उसी से शादी करें गोविंदा ने मा की बात को नहीं टाला और सब कुछ छोड़ चाड़ कर सुनीता से शादी कर ली अभी विडियो को लाइक करें, शेर करें और अभी चानल को सब्सक्राइब करें इसी तरह की चटपटी नियूस देखने के लिए फिर मिलेंगे मसालेदार खबरों के साथ बाई बाई